अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप कि आपको लास्ट लेक्चर सही से समझ आ गया होगा। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं डिस्पर्स सिस्टम, मीन एक और डिस्पर्स सिस्टम जिसका नाम है इमल्शंस। ठीक है, इमल्शंस के बारे में हम लोगों ने डिस्पर्स सिस्टम के लेक्चर में इसको बहुत अच्छे से पढ़ा था दैट कि अगर तो हमारे पास dispersed phase और dispersion medium दोनों के दोनों अगर liquid होंगे, ठीक है, और वो दोनों के दोनों immiscible होंगे, आपस में हल नहीं हो सकते, ठीक है, तो वो हमारे पास क्या आ जाता है, वो हमारे पास emulsion बन जाएगा। ठीक है, तो अगर हम लोग emulsion के बारे में देखें, राइट, तो हम लोग कहते हैं that emulsion is consist of two three phases. Actually it consist of three phases. Number one continuous phase होता है जिस जिसको आप लोग external phase भी कहते हो और dispersion medium भी कहते हो। और सेकंड वन आप लोगों के पास आ जाता है डिसकॉन्टिन्यूस phase या internal phase, या फिर जिसे आप लोग नाम दे देते हो dispersed phase का, यानी कि एक वो फेज जिसके पार्टिकल्स को फैलाया गया है आपके continuous phase में, ठीक है, जो आप लोगों का थ्रो मीन व्हीकल होता है, ठीक है, थ्रू आउट द व्हीकल जिसमें फैलाया जाएगा। और यहाँ पर आपका continuous phase भी liquid है और डिसकॉन्टिन्यूस phase भी आपके पास liquid है। लेकिन आप लोग कहते हो emulsion जो है इसके अंदर इन दो फेजेस के अलावा एक और फेज भी मौजूद होता है, third phase, which is also known as which is known as emulsifying agent, जिसको आप लोग emulsifying agent का नाम देते हो। Emulsifying agent क्या करता है, ये इन दोनों फेजेस के दरमियान में जो interfacial tension है उसको ये तोड़ देता है, या फिर आप ये कह सकते हो कि कमज़ोर कर देता है। ठीक है, emulsifying agent जो है actually it comprise of two parts, एक उसका हेड और दूसरी उसकी टेल। जो उसका हेड है वो हाइड्रोफिलिक होता है, ठीक है, यानी कि पानी वाटर लवर होगा, ठीक हो गया। और दूसरी जो उसकी टेल है, ठीक है, ये आप लोगों की लिपोफिलिक होती है, यानी कि आपके emulsifying agent जो है वो दो हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। नंबर वन आप लोगों का हेड हो गया, ठीक है, एक आपका हेड आ गया और दूसरे आपकी टेल आ गई। जो आपकी टेल है वो लिपोफिलिक है, यानी कि लिपिड लवर होगी, और जो हाइड्रो जो आपका हेड है वो आप लोगों का क्या हो जाता है, हाइड्रोफोबिक हो जाता है। अब अगर हम लोग बात करते हैं कि हमारे पास जो डिसकॉन्टिन्यूस phase है वो ऑयल पार्टिकल है, ठीक है, अगर तो वो ऑयल है तो हम लोग क्या कहेंगे कि इसका जो लिपोफिलिक phase है वो आपके ऑयल पार्टिकल के साथ जुड़ जाता है और आपका जो हाइड्रोफिलिक पार्ट है, जो वाटर लवर पार्ट है, वो पानी के अंदर घुल जाएगा। ठीक है, और ये इसी तरह से पानी और ऑयल दोनों को आपस में मिला देंगे। ठीक हो गया, यानी कि ये आपका लिपोफिल हाइड्रोफिलिक पार्ट जो कि पानी में है और ये इसकी टेल जो है ये ऑयल के साथ जाके मिल जाती है। और ये फिर क्या करेगी, आप लोग कहते हो कि आपने इस तरह से जो आपने ऑयल और पानी लिया हुआ था, ठीक है, तो ये इन दोनों के दरमियान की जो interfacial tension है, यानी कि दो फेजेस के दरमियान में जो तनाव पैदा हुआ हुआ था उसको ये कमज़ोर कर देती है, ठीक है, और आप लोगों के जो ऑयल पार्टिकल्स हैं या वाटर पार्टिकल्स हैं वो आपस में इस तरह से मिल जाते हैं, ठीक है, वो स्टेबल कर देती है। कौन करता है? Emulsifying agent. फिर हम लोग बात करते हैं कि emulsion जो है वो दो तरह की होती है, दो टाइप्स की होती है, एक liquid फॉर्म में भी है और फिर दूसरा Semi-solid फॉर्म में भी है। जो liquid फॉर्म में है वो ओरली ली जाती है, Parentally ली जाती है और Topically. ओरली यानी कि बजरिया दहन लेते हो उसको, ठीक है, यानी कि उसको बजरिया मुंह ले लेते हो, और Parentally यानी कि बजरिया सिरिंज लेते हो, ठीक है, और फिर Topically यानी कि जल्द के ऊपर लगाते हो। और इसके अंदर आपके पास एग्जांपल्स आ जाती हैं। अगर आप लोग liquid में लेते हो तो Liniments और Lotions, Topically, Topically की बात कर रही हूँ मैं, अगर आप लोग Topically लेते हो, ठीक है, तो आप लोग कहते हो कि Topically Liniments भी होते हैं, Lotions भी आ जाते हैं। और अगर आप लोग Semi-solid emulsions की बात करते हो तो ये Topically लगाई जाते हैं, यानी कि जल्द के ऊपर लगाई जाती हैं, ठीक है, जल्द पर लगाई जाती हैं। और ये भी दो तरह की आ गई, Oily creams और Aqueous creams. Oily creams जिसके अंदर पानी की मिकदार कम और ऑयल की ज़्यादा होती है, वाटर इन ऑयल। और जो वा-, अ, Aqueous creams आती हैं वो ऑयल इन वाटर होता है, यानी कि ऑयल की मिकदार कम, वाटर की ज़्यादा। As for example vanishing cream, जैसे कि आप लोगों की फेयर एंड लवली क्रीम है, ठीक है, या फिर आप लोग कहते हो तिब्बत क्रीम है, आप लोगों की तिब्बत क्रीम होती है, ये भी आप लोगों की vanishing cream में आ जाती है। Cold creams में जैसे आप लोगों की पॉन्ड्स कोल्ड आ जाती है, ठीक है, cold cream आ जाती है। ठीक हो गया। अच्छा, अब ये जो टॉपिक था जो अभी हम लोगों ने रीड, अभी इस यहाँ पे भी हम लोगों ने रीड आउट किया है, ये एक्चुअली आपके बुक के अंदर इस पेज पर है, ठीक है, 48 पेज पे emulsions के बारे में ये सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। Let's read it. आपके तो an emulsion is a dispersion in which the dispersed phase is composed of small globules of liquid. आपके emulsion जो है वो dispersion medium है, तो dispersion phase है जिसके अंदर आपका dispersed phase जो है वो किस पर मुश्तमिल है, वो छोटे-छोटे globules कतरों पर मुश्तमिल है of liquid, liquid के distributed चूंकि फैले हुए हैं थ्रू आउट, यानी कि पूरी तरह से आपके व्हीकल के अंदर, in which it is immiscible, जिसके अंदर वो हल नहीं हो सकते या आप उसके साथ वो मिल नहीं सकते, ठीक है। These are biphasic, biphasic यानी कि दो शक्लों पर मुश्तमिल है ये phase dosage form. The two immiscible liquids are made miscible. अब ये दोनों फेजेस जो हैं वो miscible हो जाते हैं, मिल सकते हैं आपस में, कैसे? By the addition of a third phase, एक तीसरे फेज को जमा करके, किस, जिसका नाम क्या है, emulsifying agent.
In termin in emulsion terminology, emulsion की अगर लफ्ज़ों में हम देखें तो आप कहते हो disperse phase is also known as internal phase, और जो आपका dispersion medium है is also known as external और the continuous phase. अब आप कहते हो emulsion जो है वो दो तरह की होती है, oil in water या water in oil, ठीक है। फिर आप लोग कहते हो ये जो emulsion है दे मे बी liquid और Semi-solid. Liquid होगी तो ओरली, Parentally और Topically इस्तेमाल की गई, और Semi-solid है तो Topically जिल्द के ऊपर इस्तेमाल की गई। अब अगर हम लोग बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ liquid external phases की प्रेपरेशन की, liquid external preparation यानी कि Topically की, तो आप लोग कहते हो ये Liniments के तौर पे भी इस्तेमाल होती है और Lotions के तौर पर भी इस्तेमाल होती है, ठीक हो गया। और जबकि अगर आप लोग Semi-solid emulsions की बात करते हो, these are either Oily creams और Aqueous creams, या फिर Aqueous creams होते हैं जैसे आप लोगों की vanishing cream आ गई, ठीक हो गया। Right, next one is choice of emulsifying agent. अब आप लोगों ने इस चीज़ का अंदाज़ा लगा लिया कि आपके जो दोनों के दोनों फेजेस हैं, यानी कि continuous phase हो या फिर डिसकॉन्टिन्यूअस phase हो emulsion का, उसको आप लोग स्टेबल कैसे करते हो, by adding the emulsifying agent. अब आप लोगों ने अपने emulsifying agent को बहुत ही ध्यान के साथ आपने उसको सिलेक्ट करना है, और आप लोग कहते हो कि अपनी डिज़ायर्ड यानी कि अपनी मन चाही, अ, emulsion या अपनी मन चाही properties खसूसियात हासिल करने के लिए emulsion की आप लोगों को चाहिए कि आपकी जो सिलेक्ट की गई emulsifying agent है उसके अंदर दर्ज ज़ैल qualities यानी कि खसूसियात उसमें शामिल हों। Number one, should be capable of reducing interfacial tension. उसके अंदर इतनी सलाहियत हो, कैपेबल हो, इतनी उसके अंदर सलाहियत हो कि ऑफ रिड्यूसिंग के वो कम कर दे क्या interfacial tension, यानी कि आपके दोनों फेजेस के दरमियान की जो, जो तनाव है उसको वो कम कर दे, ठीक हो गया। बिटवीन टू immiscible liquids, यानी कि दो ऐसे liquid जो कि मिल नहीं सकते आपस में। नंबर सेकंड, के should be capable of keeping the dispersed liquid globules distributed indefinitely throughout the dispersion medium, right. इसका क्या मतलब हुआ कि आप लोगों का जो भी dispersed liquid globules हैं वो indefinitely पूरी तरह से आपके dispersion medium के अंदर डिस्ट्रीब्यूट यानी कि फैले हुए होने की उसके अंदर सकत होनी चाहिए, उसके अंदर कैपेबल, उसके अंदर सलाहियत होनी चाहिए, right. Next one is it should be non toxic, वो जहरीला नहीं होना चाहिए, non-toxic होना चाहिए। और chemically compatible with other ingredients of the preparation, यानी कि वो मुताबिकत भी रखता हो केमिकली, यानी कि ये नहीं कि उसको ऐड करने से आप लोगों की बाकी emulsion जो है वो ख़राब हो जाए, उसका रंग तब्दील हो जाए या फिर वो अपना फेस तब्दील कर दे, ठीक है, यानी कि फट ना जाए, वो प्रेसिपिटेट ना हो जाए। Then able to produce and maintain the required consistency of the preparation, यानी कि उसके अंदर इतनी सलाहियत हो कि वो पैदा करे और फिर बरकरार रखे, यानी कि वो बनाए, प्रोड्यूस करे और बरकरार रखे the required consistency, यानी कि जो आपकी मन चाही कंसिस्टेंसी है, मतलब कि विस्कोसिटी है आपके प्रिपरेशन की, उसको भी वो बरकरार रखे, राइट। Then हमारे पास आ जाता है preparation of the emulsion, यानी कि अब हम लोग इसको तैयार किस तरह से कर सकते हैं। तो आप लोग कहते हो कि आपके पास तीन तरीके आते हैं।
For the preparation of the emulsion आप लोग ये तो तीन तरीकों से आप लोग तैयार कर सकते हो। नंबर वन कॉन्टिनेंटल मेथड आ जाता है आपके पास, जिसको आप लोग ड्राई गम मेथड भी कहते हो। Second one is emulsion method, या फिर जिसे आप लोग वेट गम मेथड भी कहते हो। और last one is the bottle और फोर्ब्स बॉटल मेथड, फोर्ब्स जिसको आप लोग mean two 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 ratio two ratio one method भी कहते हो, राइट राइट। और अगर हम लोग इसको बहुत ही आसान तरीके से समझना चाहें तो आप लोग क्या कहते हो, आप कहते हो आपके पास तीन मेथड्स आते हैं। Number one dry gum method, second one is wet gum method और third one is the bottle method. अब आप लोग कहते हो इन तीनों मेथड में आप लोगों को पता है कि तीन फेजेस आते हैं आपके पास, ठीक है। एक आपका आ गया ऑयल, एक आपका आ गया वाटर और थर्ड वन आपके पास आ गया emulsifying agent. और यहाँ पर emulsifying agent आप क्या लेते हो, गम लेते हो, ठीक है। अब तीनों मेथड के अंदर जो है वो अरेंजमेंट ऑफ फेजेस मुख्तलिफ है, ठीक है। किसी के अंदर हम लोग गम और ऑयल को पहले डालते हैं, किसी में हम लोग गम और पानी को पहले मिक्स करेंगे, ठीक है। इसके अलावा इसमें और कुछ रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। लाइक अगर आप लोग बात करते हो ड्राई गम मेथड की, जिसको आप लोग कॉन्टिनेंटल मेथड भी कहते हो, आप लोग कहते हो इसके अंदर four ratio two ratio one, इनके चार हिस्से आप लोग ऑयल के लेते हो, दो हिस्से आपने पानी के लिए और एक हिस्सा गम का लिया, ठीक है। या फिर आप लोग इसको इस तरह से ले लो कि एक हिस्सा जो आपने गम का लिया उसका दुगना हिस्सा आप पानी लेते हो और इसका आप लोग चार हिस्से बढ़ाकर आप लोग ऑयल डालोगे, ठीक हो गया। आपने इन तीनों को अलग-अलग बर्तनों में डाल लिया। अब क्या करोगे आप लोग, गम और ऑयल को पहले मिक्स करते हो, यानी कि ऑयल के चार हिस्से और गम का एक हिस्सा, इनको आपस में मिक्स कर लिया। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको आप लोग ग्रेजुएटेड सिलेंडर के अंदर डाल देते हो, ठीक है। ग्रेजुएटेड सिलेंडर, इसको आप लोग ग्रेजुएटेड सिलेंडर क्यों कहते हो, क्योंकि इस सिलेंडर के ऊपर ग्रेड्स बने हुए होते हैं, ठीक है। इसके ऊपर ग्रेड्स बने हुए होते हैं या फिर आप कहते हो स्केल बना हुआ होता है। आपने क्या किया, आपने गम प्लस ऑयल को मिक्स करके आपने ग्रेजुएटेड सिलेंडर के अंदर डाल दिया और फिर बाद में उसके अंदर आपने पानी ऐड करना स्टार्ट करना है और स्टिर करना है, ठीक है, उसको मिक्स करते रहना है उस टाइम तक जितना आपको वॉल्यूम दरकार है, ठीक है। हंड्रेड वॉल्यूम चाहिए तो हंड्रेड वॉल्यूम तक आप लोग पानी ऐड करते रहोगे और ये अब आप लोगों की प्राइमरी इमल्यन तैयार हो जाएगी, यानी कि बुनियादी इमल्यन आपकी तैयार हो गई। अब आप लोग इसके अंदर ड्रग डालते हो, कलर्स डालते हो या फिर कोई भी आप लोग, अ, फ्लेवरिंग एजेंट डालते हो, कुछ भी डालते हो, इट डिपेंड्स ऑन यू, ठीक हो गया। ये आपका बन गया ड्राई गम मेथड से आपकी इमल्यन तैयार हो गई। अब अगर ड्राई गम मेथड की बात करते हो, वेट गम मेथड की बात करते हो तो कहते हो wet gum method is also known as English method और इसके अंदर भी आप लोगों के पास four ratio two ratio one आ जाता है, जिसमें चार हिस्से आपके पास ऑयल के आते हैं, टू रेशियो टू यानी कि दो हिस्से आपके पास पानी के आ जाएंगे और एक हिस्सा जो होगा वो आपके पास गम का आ जाएगा, ठीक हो गया। अब इसके अंदर आप लोग क्या करते हो, आप लोग गम का एक हिस्सा लेते हो और पानी के दो हिस्सों को लेकर इसको मिक्स कर लेते हो।
इसको मिक्स करने के बाद आप लोगों का पानी, जो ऑयल का जो चार हिस्से हैं उनको भी साथ में ऐड कर दोगे, ठीक है, और आप लोगों की प्राइमरी emulsion, बुनियादी emulsion जो है तैयार हो जाएगी। ये बिल्कुल इसी तरह से है जैसे आप लोगों की ये थी। इसके अंदर आप लोग क्या करते हो, गम प्लस वाटर, इन दोनों को मिक्स करने के बाद अगर आप लोगों को कंसिस्टेंसी अभी भी बहुत ज़्यादा गाढ़ी लग रही है तो आप लोग कहते हो ऑयल की और पोर्शन ऐड करने से पहले आप लोग पहले थोड़ा सा पानी ऐड करके उसको पतला कर लेते हो। ठीक हो गया, आपकी वेट गम मेथड से emulsion तैयार हो गई। बॉटल मेथड की बात करते हो तो बॉटल मेथड के अंदर आपने तीनों फेजेस लेने हैं, लेकिन उसकी रेशियो मतलब कि डिफरेंट है। कैसे कि इसमें आप लोग two ratio two ratio one लेते हो या फिर कहते हो four ratio four ratio two, ठीक है। आप लोगों के बुक के अंदर लिखा हुआ है four ratio four ratio two, ठीक है। अगर आप लोग इसको नेट पे सर्च करते हो तो आप कहते हो bottle method is also known as Forbes bottle method and also known as two ratio two ratio one method, ठीक हो गया। इसके अंदर चार हिस्से आप लोग ऑयल के लेते हो, फोर, फोर, चार हिस्से आप लोग पानी के लेते हो और दो हिस्से लेते हो गम के। करोगे क्या, बॉटल मेथड है, एक बॉटल ले लो, गम और ऑयल को आप लोग बॉटल के अंदर डालोगे, ठीक है, इसको कैप लगाते हो और इसको अच्छे से शेक करते हो, मिक्स कर लेते हो। फिर आप लोग पानी के जो आपके चार हिस्से हैं थोड़ा थोड़ा करके आप डालोगे, पानी वो बॉटल का ढक्कन बंद किया, अच्छे से शेक किया, फिर बाकी पानी डाला और इसको वॉल्यूम तक ले आए, ठीक है, जितना वॉल्यूम आपको दरकार है, और आपकी प्राइमरी emulsion यानी कि बुनियादी emulsion आपकी तैयार हो गई। ठीक हो गया। अब हम लोग इसको बुक से रीड आउट कर लेते हैं। नंबर वन, आप लोगों ने क्या पढ़ी, आप लोगों ने पढ़ी है जी ड्राई गम मेथड, ठीक है, जिसको आप लोग क्या कहते हो, continental method. The emulsifying agent usually acacia, जो कि आप लोग अमूमन अकेशिया लेते हो, is mixed with the oil. आपने गम को, emulsifying agent को ऑयल के साथ आपने मिक्स कर दिया before the addition of water, पानी को जमा करने से पहले, that is dry gum method. The continental method is also refer to as the two, uh, also refer to as the four ratio two ratio one method. इसको चार रेशियो दो रेशियो वन मेथड भी कहते हो। क्यों? क्योंकि because of every four parts by volume of oil, जिसमें चार हिस्से आपके ऑयल के होते हैं और दो हिस्से आपके पानी के होते हैं और एक हिस्सा आपका किसका होता है, गम का। ठीक हो गया। Are adding, are added in preparing the initial और प्राइमरी emulsion, इसको जमा किया जाता है आपकी इनिशियल या प्राइमरी यानी कि बुनियादी emulsion को तैयार करने के लिए। Other formulative ingredients that are soluble in और miscible with the external phase may then be mixed, और जो आपके दूसरे तैयार करने वाले अज्जा हैं जो कि हल हो सकते हैं या मिल सकते हैं आपके external phase के साथ, उसको फिर बाद में मिक्स किया जा सकता है किसके अंदर, आपके प्राइमरी emulsion में। When all the necessary agents have been added, और जब ये तमाम तर नेसेसरी इनके ज़रूरत के एजेंट्स जब इसके अंदर जमा कर दिए जाएंगे, the emulsion is transferred to a graduated cylinder. तो आप लोग अपनी emulsion को ग्रेजुएटेड सिलेंडर में डालते हो, ठीक है, ग्रेजुएट में नहीं, आप लोग ग्रेजुएटेड सिलेंडर में आप लोग डालते हो, ठीक हो गया। And made to volume with water, और उसका वॉल्यूम जो है वो पूरा कर लेते हो, ठीक हो गया।
सेकेंड वन आप लोगों का आ जाता है वेट गम मेथड, ठीक है। वेट गम मेथड में क्या हो गया कि the emulsifying agent is added to the water. आपने emulsifying agent यानी कि गम को आपने पानी के साथ मिक्स कर लिया, ठीक है, to form a mucilage, mucilage बना लिया, उसको गाढ़ा सा एक पेस्ट सा बना लिया, and then the oil is slowly incorporated to form the primary emulsions. और फिर आप लोग ऑयल को आहिस्तगी के साथ इनकॉर्पोरेट यानी कि डालोगे उसके अंदर, पोर करोगे अपनी बुनियादी emulsion तैयार करने के लिए। That is the wet gum method, इसको वेट गम मेथड का नाम देते हो। Should the mixture become too thick, बन जाना चाहिए अगर उसको थिक मीन कि गाढ़ा, तो additional water may be blended into the mixture before another portion of oil is added. तो आप लोगों को एक मीन एडिशनल इजाफी पानी उसके अंदर ब्लेंड कर लेना चाहिए, यानी कि मीन मिक्स कर लेना चाहिए इनटू द मिक्सचर, अपने मिक्सचर के अंदर, इससे पहले कि आप लोग ऑयल का एक और पोर्शन उसके अंदर जमा करो। ठीक हो गया। The what the other formulative materials are added, फिर आप लोग दूसरे फॉर्मुलेटिव मटेरियल्स को उसमें ऐड करते हो, and the emulsion is transfer to a graduated cylinder, यहाँ पर भी ग्रेजुएटेड सिलेंडर पूरा लिखोगे, उसके अंदर डाल लेते हो, and brought to the volume with water, और फिर बाद में अपने पानी, अपने वॉल्यूम को आप लोग, अ, वॉल्यूम तक लेकर आते हो पानी की मदद से, right. Last one is over bottle method. Last one है आप लोगों का बॉटल मेथड। इसके अंदर आप लोग क्या करते हो, the bottle method is used for the preparation of emulsions of volatile oils, जहाँ पे आप लोगों को वॉलेटाइल ऑयल्स की ज़रूरत होती है और लेस विस्कस ऑयल्स हैं आपके पास, and in a variation of the dry gum method. और आप लोगों को मीन ड्राई गम मेथड, ये एक किस्म की जो है ड्राई गम मेथड की ही वेरिएशन है। क्यों? Because of low viscosity the volatile oils require greater amount of gum, क्योंकि लो विस्कोसिटी है, कम गाढ़ा है ये, तो क्या होता है कि volatile oils require greater amount of gum, इसके अंदर जो है गम की अमाउंट ज़्यादा दरकार होती है फॉर इमल्सिफिकेशन, emulsion को तैयार करने के लिए। Therefore, the proportion for oil, water and gum for primary emulsion is four ratio four ratio two. इसके अंदर four ratio four ratio two होती है, ठीक है। अब इसके अंदर करोगे क्या आप लोग कि oil and powdered dry gum are shaken vigorously, आप लोग ऑयल को और गम को आप लोग शेक करते हो vigorously in a large bottle, एक बड़ी सारी बॉटल के अंदर तेजी से, अनटिल मिक्स्ड थॉरली, जब तक कि वो अच्छे से मिक्स नहीं हो जाती। देन वाटर इज एडेड, और फिर बाद में आप लोग पानी को जमा करते हो टू फॉर्म प्राइमरी emulsion, उसकी बुनियादी emulsion बनाने के लिए, ठीक है, जो आपकी इनिशियल emulsion है। More water is added in small portions, आप लोग और पानी उसके अंदर जमा कर सकते हो स्मॉल यानी कि छोटे छोटे पोर्शंस हिस्सों में, विद कांस्टेंट एजिटेशन यानी कि मुसलसल हिलाते हुए, to form to produce final volume, उसका फाइनल वॉल्यूम बनाने तक। ठीक हो गया। नेक्स्ट आप लोगों का टॉपिक स्टार्ट होता है stability of emulsion.
Stability of emulsion कहो या फिर आप लोग ये कहते हो instabilities of the emulsion, because actually we discuss about the instabilities of the emulsion here. आप लोग क्या यहाँ पे आप लोग कोएलेसेंस के बारे में पढ़ रहे हो, फ्लॉक्यूलेशन या फिर क्रीमिंग या फिर ब्रेकिंग, ये तमाम तर चीज़ें, ये तमाम तर स्टेट्स जो हैं ये एक्चुअली emulsion की इंस्टेबिलिटीज़ हैं कि अगर आपकी जो emulsion है वो इंस्टेबल हो जाए, अनस्टेबल हो जाए तो क्या होता है कि फ्लॉक्यूलेशन हो सकती है, कोएलिसेंस हो सकती है, क्रीमिंग या सेडिमेंटेशन हो सकती है और फिर ब्रेकिंग भी हो सकती है, जिसे आप लोग फेज सेपरेशन का नाम देते हो, ठीक है। तो आप लोग कहते हो stability of the emulsion means that अगर emulsion के को मतलब बरकरार रखने का मतलब क्या है, that a formulated emulsion की जो बनाई गई है emulsion should retain its original character, कि उसको चाहिए कि वो रिटेन यानी कि बरकरार रखे अपनी ओरिजिनल, अपनी असली करेक्टर्स को, खसूसियात को। That is as a size of the globules and their uniform distribution throughout the continuous phase, यानी कि जो उसके globules का जो साइज है, ठीक है, और जिस तरह से वो फैला हुआ है आपके continuous phase में, वो उसी तरह से थ्रू आउट पूरी की पूरी जो है आपके continuous phase के अंदर फैली हुई होनी चाहिए। ठीक हो गया। अब हम लोग बारी-बारी करके इसके अन-, मीन जो भी अनस्टेबल, अ, जो भी इसके फॉर्मुलेशंस हैं, स्टेट्स हैं, उनको अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। राइट right. अगर हम लोग बिल्कुल ही आसान लफ्ज़ों में देखें तो आप लोग कहते हो कोएलेसेंस क्या है। यहाँ पर हम लोग जितने भी पार्टिकल्स की बात करेंगे वो सारे सारे आपके dispersed phase होगा, ठीक है, dispersion medium नहीं होगा, dispersed phase होगा। आप लोग कहते हो कोएलेसेंस में क्या होता है। कोएलेसेंस में अगर तो आपके dispersed phase के पार्टिकल्स जो हैं वो अगर आपस में जुड़ कर, ठीक है, एक बड़ा पार्टिकल बना लेते हैं, फिर उसके साथ और dispersed phase आके लगा, पार्ट मीन्स पार्टिकल्स आके लगे और वो फिर से एक बड़ा पार्टिकल के अंदर एक बड़ा मतलब कि, अ, ग्लोब्यूल बनता चला गया, ठीक है, इस तरह से वो अगर, अ, सेपरेट होते चले जाते हैं then it will be called as coalescence. फिर अगर आप लोग कहते हो आपका dispersed phase जो है वो इकट्ठा होकर ऊपर आ जाए, ठीक है, बिल्कुल ऐसे जैसे दूध के ऊपर मलाई आ जाती है, तो आप लोग इसको क्रीमिंग का नाम देते हो। और अगर तो आप लोग कहते हो आपके dispersed phase इकट्ठा होकर नीचे बैठ जाए, बिल्कुल ऐसे जैसे अगर आप लोग चूना पानी में मिलाकर उसको थोड़ी सी देर के लिए रख देते हो तो सारा सारा चूना नीचे बैठ जाते हैं, तो वो सेडिमेंटेशन कहलाएगा। ठीक हो गया। फिर आप लोग कहते हो क्रैकिंग और ब्रेकिंग, अगर तो आपकी यही मतलब कि, अ, जो आप लोगों का क्या है कि आपकी कोएलिसेंस जो है, जो कि छोटे-छोटे पार्टिकल्स आपस में मिलते-मिलते बड़े पार्टिकल्स के अंदर तब्दील होते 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 अगर आप कहते हो फेज सेपरेशन हो जाए, यानी कि पानी अलग और दूध अलग, मीन पानी अलग और ऑयल अलग हो जाए, तो फिर क्या होगा, ये फेज सेपरेशन, क्रैकिंग या ब्रेकिंग कहलाता है। और फ्लॉक्यूलेशन में क्या होगा कि अगर तो आपके जो dispersed phase है वो आपस में फ्यूज होता है, लेकिन वो मतलब कि आपस में जुड़ते हैं लेकिन वो गुच्छा बना लेते हैं, एक बड़ा पार्टिकल नहीं बनाते। गुच्छा यानी कि बिल्कुल ऐसे जैसे अंगूरों के छोटे-छोटे पा-, जो छोटे-छोटे अंगूर हैं आपस में जुड़े हुए होते हैं, बिल्कुल इसी तरह से अगर वो गुच्छा बना लेते हैं then it, it will be called as flocculation, right. अब हम लोग इसको बुक से रीड आउट कर लेते हैं।
राइट, नंबर वन कोएलिसेंस की बात करते हो तो आप लोग कहते हो coalescence means to grow together, यानी कि एक साथ उगना। ठीक हो गया, छोटे छोटे पार्टिकल्स जो हैं वो आपस में उगते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे, ठीक है, बिल्कुल जैसे कि अभी हम लोगों ने इसके अंदर देखा था। ठीक हो गया। फिर आप लोग कहते हो कि the dispersed phase fuse to form large globules. इसके अंदर क्या होता है कि आपके जो छोटे छोटे dispersed फेजेस हैं वो ग्लोब्यूल्स, उसके मॉलिक्यूल्स जो होंगे वो आपस में जुड़ते हुए बड़े ग्लोब्यूल्स के अंदर मीन जुड़ते हुए लार्ज ग्लोब्यूल्स बना लेते हैं, यानी कि बड़े बड़े पार्टिकल्स बना लेंगे। क्रीमिंग एंड सेडिमेंटेशन में क्या होगा, आप लोग कहते हो अपवर्ड यानी क्रीमिंग, अगर ऊपर इकट्ठे हो जाते हैं तो क्रीमिंग बनाते हैं, डाउनवर्ड अगर नीचे इकट्ठे हो जाएंगे तो वो सेडिमेंटेशन कहलाएगा। ठीक है, अपवर्ड या downward movement of the dispersed globules, यानी कि dispersed phase के मॉलिक्यूल्स या ग्लोब्यूल्स अगर ऊपर की तरफ हरकत करते हैं तो क्रीमिंग, नीचे की तरफ हरकत करते हैं तो sedimentation. In creaming they form a thick layer at the surface of the emulsion. Creaming के अंदर क्या करते हैं, ये एक गाढ़ी सी, एक मोटी सी लेयर जमा लेते हैं emulsion के सरफेस पे, सतह पर। थर्ड वन इज क्रैकिंग और breaking. Separation of the internal phase from the emulsion is called breaking, right. बिल्कुल ऐसे जैसे आप लोगों ने क्या किया इसके अंदर आप लोगों ने देखा था, ठीक है। आप कहते हो the coalescence of the dispersed globules takes place and the two separate layers of the dispersed phase. आप लोग कहते हो कोएलिसेंस अगर आपकी dispersed globules की होने लग जाए, ठीक है, और दो सेपरेट लेयर ही तब बन जाए आपके dispersed phase की, and continuous phase are formed which are difficult to redisperse, जिनको मुश्किल हो जाए दोबारा से मिलाना, रीडिस्पर्स करना, उनको दोबारा से फैलाना। तो ये आप लोगों की क्या कहलाएगी, ये आप लोगों की कहलाएगी क्रैकिंग या ब्रेकिंग। ठीक हो गया। और बाय शेकिंग और stirring to get the original product, अपना ओरिजिनल प्रोडक्ट हासिल करने के लिए। लास्ट वन आप लोगों के पास आ जाता है फ्लोक्यूलेशन, राइट। आप लोग कहते हो फ्लोक्यूलेशन में क्या होता है कि the individual particles of the dispersed phase come in contact with each other. जो आपके इंडिविजुअल पार्टिकल्स हैं dispersed phase के, वो आते हैं एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं टू फॉर्म लूज एग्रीगेट्स, और वो ढीले ढीले से गुच्छे बनाते चले जाते हैं and create a network like structure, और एक वो मतलब कि एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर वो बना लेते हैं, क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, बिल्कुल इस तरह से, ठीक है, जुड़ते चले जाएंगे और वो एक नेटवर्क बना लेंगे। ठीक हो गया। आप लोग कहते हो many moulds, yeast and bacterias can decompose the emulsifying agent disrupting the system. ये इसका फ्लोक्यूलेशन का हिस्सा नहीं है, ये अलग से सिर्फ एक सेपरेट लाइन लिखी हुई है। आप लोग कहते हो कि आप लोगों के जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं like moulds, yeast and bacteria, ये क्या करते हैं, ये डिकम्पोज कर देते हैं, यानी कि गला देते हैं, मीन ख़राब कर देते हैं आपके emulsifying agent को, यानी कि डिसरप्ट कर देते हैं आपके सिस्टम को, राइट। आई होप कि आपको emulsion पूरा का पूरा बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। आज का लेक्चर यहीं तक का ही। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।